आज हम बनाएँगे चना दाल की खिचड़ी, जो कि खाने में बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट होती है। इसके लिए मैंने 1 कप के करीब चावल ली हूँ। ये बासमती चावल है। इसमें हम 1/4 कप के करीब हम चना दाल डाल लेते हैं और इसे हम मिला लेते हैं। यानी चावल का 1/4 भाग हमें दाल यूज करना है। तो चलिए सबसे पहले इसे हम अच्छी तरीके से धो लेते हैं। तो ये धुल गई है, इसको हम साइड में रख देते हैं। अब हम एक कुकर लेते हैं और उसे गर्म होने देते हैं गैस पर। इसके बाद हम इसमें 2 चम्मच के करीब हम तेल डालेंगे और इसमें 1/4 चम्मच जीरा और जीरे को गोल्डन ब्राउन होने तक चिटकने देते हैं। इसके बाद हम 1 चुटकी हींग डालेंगे। फिर हम इसमें एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे हम में हम हरी मिर्च 2 कटी हुई और 8 से 10 लहसुन की कलियां, इसे भी मैंने छोटे-छोटे काट लिए थे और इन सबको मैं अच्छी तरीके से चलाते हुए फ्राई कर लेती हूँ। इसे हल्की गोल्डन ब्राउन होने तक इसी तरीके से चलाते हुए हम फ्राई कर लेते हैं। फिर हम इसमें टमाटर डालेंगे। ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर था, इसको भी मैंने अच्छी तरीके से चॉप कर लिया था। फिर हम इसे इसमें डाल के अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इसे जब तक पकाना है तब तक कि टमाटर हमारे अच्छी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए टमाटर हमारी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें 1 चम्मच के करीब हम धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और 1/4 चम्मच के करीब हम गरम मसाला। इन सबको अच्छी तरीके से चलाकर मिक्स कर लेते हैं और कुछ सेकंड के लिए मसाले को इस तरीके से भून लेते हैं। तो फिर हम इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो मैंने 1.5 चम्मच के करीब नमक का यूज किया है, आप अपने स्वाद के अनुसार कम और ज़्यादा ले सकते हैं। तो चलिए इन सबको फिर से मैंने मिक्स कर लिए और मसाले भी अच्छी तरीके से पक गई है। फिर हम इसमें ये धुला हुआ दाल और चावल डालेंगे। आप चाहे तो दाल को थोड़ी देर और पहले भिगो के रख सकते हैं, क्योंकि चना दाल इजीली जल्दी नहीं गलती है। तो फिर इन सबको अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लें। इसी तरीके से चलाते हुए हम 2 मिनट के लिए पका लेंगे। फिर हम इसमें पानी डालेंगे। अगर मेरा 1 कप चावल है तो इसमें हम 2 कप पानी डालेंगे और 1/4 कप मेरा दाल है तो आधा कप हम पानी डालेंगे। इस तरी इस मेजरमेंट से हम पानी को डाल रही हूँ, यानी दो एक ढाई कप के करीब मैं पानी का यूज कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम फिर चलाकर मिक्स कर लेते हैं। ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। फिर हम इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर हम पका लेंगे 1 से 2 सीटी आने तक। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो 2 सीटी लग गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देते हैं। तो ये हमारी इस कुकर का पूरा प्रेशर निकल गया है। अब हम खिचड़ी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी खिली खिली खिचड़ी बनकर तैयार हो गई है और देखने में भी बहुत ही बेहतरीन लग रही है। तो चलिए अब इसे हम चला लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल खिला खिला बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं एक प्लेट में। ये खिचड़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रहती है, इसलिए आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना और बताना हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना और बताना ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी बस आपसे यही एक रिक्वेस्ट है। Thank you.